नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका SPN9news में। देखिए, congress party लगातार भारत जोड़ो यात्रा कर रही है और भारत जोड़ो यात्रा के बाद अब हाथ से हाथ मिलाओ अभियान आने वाला है और 26 जनवरी से ये अभियान शुरू हो जाएगा। खास तौर पर आपको बता दें कि इस अभियान के साथ साथ congress party संकुल स्तर पर, जिला स्तर पर और प्रांत स्तर पर, क्षेत्र स्तर पर, राज्य स्तर पर और राष्ट्रीय स्तर पर ये तमाम रैलियां करने वाली है और अपने बूथ को, अपने वोट बैंक को मजबूत करने वाली है, ऐसा जयराम ठाकुर, जयराम रमेश लगातार कह रहे हैं। तो आप ये समझ सकते हैं कि जिस तरीके से congress party अपने आप को मजबूत कर रही है, उसी तरफ से देखा जाए तो congress party का युग खत्म सा हो रहा है। देखिए, एमसीडी में आप देख सकते हैं क्या हाल हुआ, नौ नौ विधायक, सॉरी नौ पार्षद जीते और नौ पार्षद में से दो पार्षद जो है बागी हो गए, उन्होंने आम आदमी पार्टी का आंगन थाम लिया। वहीं अगर देखा जाए तो गुजरात में सत्रह सीट लेकर आए। वहीं देखा जाए तो मैनपुरी, खतौली और रामपुर में आपने देख लिया कांग्रेस का सुपड़ा साफ हो गया, पहले बात तो उम्मीदवार ही नहीं थे। तो वहीं आप देख सकते हैं कि गुजरात और तमाम जो राज्य थे, उत्तर प्रदेश में भी सरकार नहीं बना पाए। बड़े बड़े वादे करने वाली congress party लगातार जो है उसका ग्राफ नीचे, नीचे होता चला जा रहा है, जबकि आम आदमी पार्टी का ग्राफ उठ रहा है। तो यही कहा जा रहा है। और आम आदमी पार्टी के जो मुखिया हैं यानी कि अरविंद केजरीवाल लगातार ये कह रहे हैं कि कांग्रेस खत्म होने की कगार पर आ गई है, congress party का युग खत्म होने वाला है। क्योंकि आप देख सकते हैं कि राष्ट्र की सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस कहलाती है, बीजेपी के बाद कांग्रेस का ही नंबर आता है। लेकिन congress party जिस तरीके से ढह रही है, जिस तरीके से उसका मिट्टी का पहाड़ टूट रहा है और बड़े बड़े जो पुल बांधते हैं पुल गिर रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि आने वाले समय में राहुल गांधी क्या फैसला लेंगे, राहुल गांधी कैसे मजबूत करेंगे। देखिए, भारत जोड़ो यात्रा का सिर्फ एक ही मकसद निकाला जा रहा है कि राहुल गांधी अपनी छवि मजबूत कर रहे हैं, राहुल गांधी अपने आप को मजबूत कर रहे हैं। वहीं कई सारे राजनीतिक विश्लेषक ये कह रहे हैं कि भारत जोड़ो यात्रा में जो लोग शामिल हो रहे हैं वो लोग पूरी तरीके से फ्री हैं, पूरी तरीके से बेरोजगार हैं, उनके पास कुछ काम धंधा नहीं है, इसलिए राहुल गांधी के दर्शन करने के लिए सड़क पर आ जाते हैं। वहीं जयराम रमेश और सुप्रिया श्रीनेत ये कह रही हैं कि पूरा प्यार मिल रहा है, पूरा सपोर्ट मिल रहा है। लेकिन एक सवाल यहाँ पर यह खड़ा हो जाता है कि पूरा प्यार और पूरा सपोर्ट मिलने के बाद गुजरात क्यों हार जाते हैं, दिल्ली एमसीडी क्यों हार जाते हैं, उत्तर प्रदेश का निकाय चुनाव आने वाला है उसमें आप कैंडिडेट की लिस्ट क्यों जो है जारी नहीं करते हैं, आप उत्तर प्रदेश क्यों हार जाते हैं, ये लगातार सवाल उठ रहे हैं। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि जिस तरीके से राहुल गांधी मेहनत कर रहे हैं, क्या उनकी मेहनत रंग लाएगी, क्या सच में कांग्रेस युग खत्म हो रहा है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आज के लिए सिर्फ इतना ही, देखते रहिए SPN9news।